Hi everyone and welcome back to Superfit YouTube channel So today in this video we will talk about stitching and height इसका क्या नाता है, क्या stitching करने से height बढ़ती है या फिर height बाड़ाने के लिए क्या करें यह मैं आज की स्वीडियो में आपको बता हूँगा तो stitching करने के बाद हमारे दो टाइपस होते है जो दो तरह से react होता है हमारे बोड़ी में तो सबसे पहले reaction के बाड़े में, इसके बारे में आपको बता हूँ सबसे पहला जो रियक्ट होता है वो होता है stretch reflex reaction होते है, जब हम stitching करते है तो stretch reflex ऐसी process है, जो muscle के ऊपर होती है यानि कि muscle के अंदर होती है तो क्या होता है कि जब भी आप stretch करते हो, hold करते हो उस वक्त होल्ड करने के वज़े से आपकी मुसल की लंबाई बढ़ती और लंबाई बढ़ने की वज़े से मुसल की आपकी जो मुसल स्पिंडल है वो एक्टिवेट हो जाती मुसल स्पिंडल एक्टिवेट हो जाने के बाद वो CNS के मैसेज सेंड करती है एक alert बेचती है कि मैं इतनी देर तक लंबाई को रोक सकता हूँ लंबाई इतनी बड़ी है और इतनी तेजी से लंबाई बढ़ रहे है और यहां तक लंबाई बढ़ सकती है और इसके बाद लंबाई बढ़ नहीं सकती है और इतनी देर तक hold कर सकती है यह सारी information जो है, वो muscle spindle जो है, वो muscle के बीचो बीच अंदर होता है, वो CNS को send कर देता है, और जब CNS इस information को adapt करती है, और उतनी जो भी process है, वो पूरी हो जाने के बाद, उतना hole पूरा हो जाने के बाद, उतनी लंबा है पूरी हो जाने के बाद, CNS फिर से एक बार muscle spindle को message कर अब इस से आगे hole नहीं पाएगा, और हम अपने आप अपना stretch जो है, या फिर hole जो है, वो छोड़ देते हैं, तो यह सारी process होती है stretching में, तो आप बताएगे कि इस सारी process में हड़ी का कोई भी काम था, नहीं था, तो आपकी लंबाई जो है, वो पूरी हड़ी हो के उपर है तो इसका overall जो meaning था, जो मेरा बताने का था, कारण था, वो था कि stretching करने से आपकी height नहीं बढ़ सकती, myth है, भूल जाओ, इसमें और भी एक process है, autogenic innovation, उसके उपर मैं जल्दी video बनाऊंगा, तो उस video को देखने के लिए चैनल को subscribe कर जिए, और उस video में शायद आपको information मिल जा